डेवीड हेडली ने आज कई बातों पे खुलासा किया है पहला खुलासा इसने किया है कि लशकर तोईबा और आएसाई इनकी एक साड़गाट थी और इतना ही नहीं तो आएसाई लशकर तोईबा को मौरल, मिलिटरी और फाइनाशल सपोर्ट करती है ये भी बात उसने कही हमने जब हिडली को पूछा कि करनल शाह, ब्रिगिडियर रियांस और लेफनन करनल हमजा इनको पैचानता है क्या तो उसने कहा कि मैं इनको पैचानता हूँ, ये लोग आएसाई में काम करते हैं ये भी उसने बात दूसरी बात उसने कही कि मैंने बंबई होटेल टांच, होटेल ओबेरोई, CST Railway Station, Naval Headquarter, Police Headquarter, इनका और छाबाड house, इनका मैंने सर्वे किया था और इनका मैंने वीडियो ग्राप लिया था, और मैंने GPS, GPS की जिसके दारा मैंने लेंडिंग साइट का लोकेशन उसमें नोट किया था और वह सब उनकी इमेजेस और जीपिएस मैंने अबू काफा और साजीत मीर और मेजर पाशा सॉरी मेजर इकबाल को इन्होंने ये सभी चीज़े दी थी ये भी बात उनने आज कोट में कही उन्हें ने कहा कि मैं बार-बार मुंबई में आता था एक वक्त मेरे साथ मेरी पत्नी भी आई थी और मेरी पत्नी के आने के बाद मैं होटेल ताज और होटेल ओबेरा में रुखा था होटेल ताज का मैंने सेकंड फ्लोर का वीडियो ग्राप लिया था क्योंकि मुझे एलेटी ने कहा था कि इंडियन साइंटीस की इनके कॉन्फरेंस होने वाली है सेकंड फ्लोर होटेल ताज में और उसे उनको अटेक करना हो हमने पूछा कि तुमने फिर उनका प्लैन का क्या हुआ तो उसने कहा कि उस वक बारूद और असला न मिलने के कारण और उन्होंने प्लैन को अबेंडन कर दिया ये भी आज डेविड हेली ने बात बताए डेविड हेली की गवाई और कल से वापस शुरू होगी डेविड हेली ने ये भी बात कही कि पाकिस्थान में अलग-अलग जो आतंकी गठर हैं वो युनाइटेट जिहाद कॉंसिल के अंडर काम करते हैं और उनका एक ही लक्ष है कि भारत में टेर्रिस एक्टिविटी को बढ़ावा देना डेविड हेली ने ये बात साब बता दी कि आएसाइ लश्करत तोईबा को मिलिटरी सपोर्ट करता है फाइनांशियल सपोर्ट करता है और मौरल सपोर्ट करता है इसलिए हमने कुछ चंग लोगों के जो आएसाइ के लोग है उनके नाम पूछे उनसे बहुत कुभी जानता है ये भी बात उसने